नमस्ते, मैं हूं आपकी Pharmacist Ashwini और आज हम बात करेंगे क्लोनाज़ेपाम के बारे में। क्लोनाज़ेपाम में दुरुपयोग और व्यसन की जोखिम होती है, जिससे कि ओवरडोज और मृत्यु हो सकती है। शराब या अन्य दवाओं के साथ इस दवा को लेने से उनींदापन या फिर सांस लेने में समस्या हो सकती है। विशेषकर ओपियोइड दवाई जैसे कि कोडेन या फिर हाइड्रोकोडेन के साथ मृत्यु सहित बहुत गंभीर दुष्प्रभाव पैदा हो सकते हैं। अगर आपको जैसे धीमी या फिर उथली सांस आ रही है, असामान्य प्रकाश यानी कि कुछ अलग सी रोशनी दिखाई देती है, या फिर गंभीर उनींदापन या फिर चक्कर आ रहे हैं, या फिर आपको अगर जागने में कठिनाई हो रही है तो आप डॉक्टर से बात कीजिए। इस दवा को अचानक बंद बंद करने से गंभीर या फिर संभवतः घातक वापसी भी हो सकती है, खासकर यदि आप आपने ये लंबे समय तक या फिर ऊंची खुराक में इस दवा का उपयोग किया हो। वापसी को रोकने के लिए आपके डॉक्टर आपकी खुराक को धीरे धीरे कम कर सकते हैं। अपने डॉक्टर या फिर Pharmacist को तुरंत बताएं यदि आपको सिर दर्द, नींद नहीं आ रही है, बेचैनी, भ्रम, अवसाद, मतली और दौरे जैसे लक्षण हैं। क्लोनाज़ेपाम का उपयोग दौरे के दौरे को रोकने के लिए और नियंत्रित करने के लिए किया जाता है। इस दवा को एक एंटी कन्वल्सेंट या फिर एंटी एपिलेप्टिक दवा के रूप में जाना जाता है। इसका उपयोग पैनिक अटैक के इलाज के लिए भी किया जाता है। क्लोनाज़ेपाम आपके मस्तिष्क और नसों को शांत करने का काम करता है। यह बेंजोडाइजेपिन नामक दवाओं के एक वर्ग से संबंधित है। ये दवा आपको ओरली लेनी है, आमतौर पर दिन में दो या तीन बार। डो, इसका डोज आपकी मेडिकल कंडीशन, उम्र और उपचार के प्रति रिएक्शन पर आधारित होता है। बच्चों के लिए खुराक भी वजन पर आधारित रहती है। बताई गई डोज में वृद्धि ना करें, इसे अधिक बार ना ले और निर्देशों से अधिक समय तक ना ले। इसका अधिक से अधिक लाभ प्राप्त करने के लिए इस दवा का नियमित रूप से सेवन करें। आपको याद रखने में मदद के लिए इसे हर दिन एक ही समय पर लेना चाहिए। अपने डॉक्टर की सलाह के बाद ही इस दवा को लेना बंद करें। इस दवा को अचानक बंद करने पर कुछ स्थितियां और ख़राब हो सकती हैं। आपकी डोज धीरे धीरे कम कर करने की ज़रूरत हो सकती है। उनींदापन, चक्कर आना, थकान, फिर लार की उत्पादन बढ़ सकती है। यदि इनमें से कोई भी प्रभाव बना रहता है फिर बिगड़ जाता है तो अपने डॉक्टर या फिर Pharmacist को तुरंत बताएं। अपने डॉक्टर को तुरंत बताएं यदि आपके परिवार या फिर देखभाल करने वाले को आपके मूड या फिर विचारों या फिर व्यवहार में कोई असामान्य या फिर अचानक परिवर्तन दिखाई देता है, जैसे कि भ्रम, स्मृति समस्याएं, अवसाद के लक्षण, आत्महत्या के विचार या फिर प्रयास, खुद को नुकसान पहुंचाने का विचार इत्यादि। क्लोनाज़ेपाम लेने से पहले अपने डॉक्टर या फिर Pharmacist को बताएं अगर आपको अगर आपको किसी चीज़ की एलर्जी है या फिर आप कोई अन्य बेंजोडाइजेपिन जैसे डाइजेपाम, लोराजेपाम ले रहे हैं या फिर यदि यदि आपको कोई अन्य एलर्जी है। इस दवा का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर या फिर Pharmacist को अपना अपनी मेडिकल हिस्ट्री बताएं। विशेष रूप से अगर आपको कोई निश्चित आँख की समस्या है जैसे कि मोतियाबिंद या फिर पोरफायरिया या फिर आपको लीवर डिसीज़ है या फिर किडनी डिसीज़ है, लंग्स या फिर फेफड़े की बीमारी या फिर सांस से संबंधित समस्या है या फिर आपको मानसिक समस्या है जैसे कि अवसाद, आत्महत्या के विचार, किसी पदार्थ के व्यक्तिगत या फिर पारिवारिक इतिहास के उपयोग के विकार जैसे कि ड्रग्स, शराब का अति प्रयोग करना या फिर लत होना। शराब या फिर भांग से आपको अधिक चक्कर आ सकते हैं या फिर आप नीरस बन सकते हैं। जब जब तक आप इसे सुरक्षित रूप से नहीं कर सकते तब तक वाहन ना चलाएं, मशीनरी का उपयोग ना करें या फिर कुछ भी ऐसा ना करें जिसमें सतर्कता की आवश्यकता है। वृद्ध वयस्क इस दवा के प्रभाव के प्रति अधिक संवेदनशील हो सकते हैं, विशेष रूप से उनिंदापन और भ्रम। ये दुष्परिणाम गिरने से गिरने के जोखिम को बढ़ा सकते हैं। गर्भावस्था के दौरान इस दवा का उपयोग केवल तभी किया जाना चाहिए जब स्पष्ट रूप से इसकी आवश्यकता हो। ये एक अजन्मे बच्चे को नुकसान पहुंचा सकता है। ये दवा स्तन के दूध में प्रवेश करती है और स्तनपान करने वाले शिशु पर इसका प्रभाव हो सकता है। कुछ दवाएं क्लोनाज़ेपाम के साथ इंटरेक्ट करती है जैसे कि ऑर्लिस्टेट और सोडियम ऑक्सीबेट। अपने डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट को बताएं अगर आप अन्य प्रोडक्ट्स ले रहे हैं जिसमें ओपियोइड ओपियाइड दवा या फिर खांसी निवारक दवाई है जैसे कि कोडेन, हाइड्रोकोडेन, या फिर अगर आप शराब पी रहे हैं, यदि आप कोई ड्रग्स ले रहे हैं जैसे कि भांग भी ले रहे हैं, नींद या फिर चिंता के लिए कोई दवा ले रहे हैं जैसे कि एल्प्राजो एल्प्राजोलाम, लोराजेपाम, ज़ोपिडेम, मसल रिलैक्सेंट दवा जैसे कि कैरिसोप्रोडोल या फिर साइक्लोबेंजाप्रिन या फिर एंटीहिस्टामिनिक दवा जैसे कि सेट्रिजिन या फिर फिनाइलेफ्रिन ले रहे हैं, तो ये सारी दवाएं आपके क्लोनाज़ेपाम के साथ इंटरेक्ट कर सकती है। तो ये हो गई जानकारी क्लोनाज़ेपाम के बारे में। आशा करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें और मेरे चैनल Pharmacist Ashwini को ज़रूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन भी ज़रूर दबाएं। बेल आइकन दबाने से जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूंगी इसका आपको नोटिफिकेशन मिलेगा और आप मेरा कोई भी वीडियो मिस नहीं करेंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye and take very good care of yourself.